नमस्कार दोस्तों, welcome to साध्य। दोस्तों, भारत का संविधान हम सबको ढेर सारे राइट्स देता है, जैसे right to life, right to liberty, right to freedom of speech and expression, right to information, right to privacy. लेकिन अब ये Right To Be Forgotten क्या है? भूल जाने का अधिकार, ये क्या होता है भाई? बने रहिएगा अंत तक, क्या पता इस राइट की सबसे ज़्यादा ज़रूरत आपको हो। Right to be forgotten recently अभी न्यूज़ में इसलिए आया क्योंकि एक American citizen of Indian origin ने हाई कोर्ट में पिटिशन डाली कि उसके जजमेंट से रिलेटेड Internet searches से सारी इंफॉर्मेशन डिलीट कर दें। और हाई कोर्ट ने अभी अप्रैल 2021 में गूगल और इंडियन कानून को ये आदेश दिया है कि इस एनआरआई से रिलेटेड जो जजमेंट थी उसको Internet searches से रिलीज किया जाए, रिमूव किया जाए। तो आइए जानते हैं कि ये Right To Be Forgotten, भूल जाने का अधिकार है क्या। दोस्तों, Right To Be Forgotten ये आपको एक ऐसा अधिकार देता है ताकि आप अपनी पर्सनल डिटेल Internet searches से रिमूव करवा सकें अंडर स्पेशल सर्कमस्टांसेस। अगर ये कानून आया तो इस कानून के तहत आपको कुछ ऐसी शक्तियां दी जाएंगी जिससे कि आप अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से कहकर रिमूव करवा सकते हैं, फिर वो चाहे वो डिजिटल मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, प्रिंट मीडिया हो। ये कानून फिलहाल यूरोपियन यूनियन के कुछ कंट्रीज में लागू है, General Data Protection Regulation के तहत, जिसको हम GDPR कहते हैं, जो ईयू ने, यूरोपियन यूनियन ने 2018 में इसको इंट्रोड्यूस कर दिया था।
Right To Be Forgotten का सबसे पहला केस स्पेन में आया था 2014 में, जहां पे एक शख्स ने गूगल के खिलाफ यूरोपियन कोर्ट में पिटिशन फाइल कर दी थी, ये कह के कि एक पुराना न्यूज़पेपर का आर्टिकल है जो उसके बैंक्रप्सी के बारे में बयां करता है और वो इन्फॉर्मेशन अब रेलेवेंट नहीं है क्योंकि उस शख्स ने सारे डेब्ट्स पे कर चुके हैं, तो कोई रेलेवेंट नहीं बनता है वो इन्फॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में रहने का। इसलिए उसने ये पिटिशन फाइल की थी कि उसकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन गूगल से रिमूव कर दी जाए, Internet searches से रिमूव कर दी जाए। और जिसका रिजल्ट ये रहा कि यूरोपियन कोर्ट ऑफ जस्टिस ने गूगल के अगेंस्ट ये फैसला सुनाया था और ये कहा था कि यूरोपियन यूनियन के जितने भी सिटीजन्स हैं उनको एक स्पेशल सर्कमस्टांसेस के अंदर वो अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन रिमूव करवा सकते हैं पब्लिक डोमेन में। और हाँ, ये इंफॉर्मेशन, ये जजमेंट सिर्फ ईयू बॉर्डर तक ही लागू होगी, यानी कि यूरोपियन कंट्रीज के बॉर्डर तक ही लागू होगी, आउटसाइड नहीं होगी।
अब RTBF यानी कि Right To Be Forgotten Indian context में क्या है? Justice BN Srikrishna committee इसी के लिए ही बनाई गई थी। 2018 में Personal Data Protection Bill को इंट्रोड्यूस किया गया। तो इस कमेटी ने जो कि Right To Be Forgotten के अधिकारों को मेंशन किया, उन्होंने साफ-साफ इस बिल में लिखा कि अगर किसी व्यक्ति की पर्सनल इंफॉर्मेशन Internet पे है और वो अगर misleading है, embarrassing है या irrelevant है, तो वो व्यक्ति, वो शख्स के पास इतनी क्षमता होगी कि वो उस इंफॉर्मेशन को डिलीट करा सके, रिमूव करवा सके या फिर चेंज करवा सके। और आपको याद रखना होगा कि Right To Be Forgotten अभी एक बिल है, एक्ट नहीं बना है, अधिनियम नहीं बना है, लॉ नहीं बना है। अभी ये सिर्फ लोकसभा से पास हुआ है और जो एनआरआई वाला केस था उसमें अभी नेक्स्ट हियरिंग हाई कोर्ट द्वारा होगी, जो कि 20 अगस्त को डेट तय की गई है। इस बिल में सेक्शन 27 के तहत ये आपको अधिकार देता है कि जहां पे पर्सनल इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करना मैंडेटरी नहीं है, अनिवार्य नहीं है, वहां पे आपसे अगर कोई पर्सनल इंफॉर्मेशन मांग रहा हो तो आप उससे मना कर सकते हैं, आप उससे रोक सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आधार कंपलसरी है टैक्स के मामलों में, पीएफ से रिलेटेड मामलों में, लेकिन आधार कंपलसरी नहीं है एयरपोर्ट्स पे या फिर रेलवेज पे। इस बिल के सेक्शन 27 क्लॉज 2 के तहत डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी एक एडजुडिकेटिंग ऑफिसर अपॉइंट करेगा जो कि आपसे क्वेश्चन करेगा और ये तय करेगा कि आपके पर्सनल इंफॉर्मेशन के रिमूव के रिक्वेस्ट के वजह से, यानी कि आपके Right To Be Forgotten के अधिकार की वजह से कहीं दूसरों के मूल अधिकारों पे फर्क तो नहीं पड़ रहा, जैसे right to speech, right to freedom of expression या फिर राइट टू इंफॉर्मेशन जैसे अधिकार। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने पुट्टास्वामी जजमेंट के तहत राइट टू प्राइवेसी को आर्टिकल 21 जो कि राइट टू लाइफ है उसका एक अहम हिस्सा माना है। और अगर Right To Be Forgotten act आता है तो राइट टू प्राइवेसी का एक अहम हिस्सा माना जाएगा। और इसी से रिलेटेड डिबेट का सबसे बड़ा मुद्दा ये आता है कि there will be a conflict between right to be forgotten जो कि भूल जाने का अधिकार और राइट टू इंफॉर्मेशन, किसी भी इंफॉर्मेशन को जानने का अधिकार। अगर Right To Be Forgotten एक अधिकार बनकर आता है तो आपको नहीं लगता कि अगर एक रेप विक्टिम है उसके लिए तो ये बेनिफिशियल होगा क्योंकि वो अपना पास्ट इंटरनेट सर्चेज से रिमूव करवा देना चाहेगी, लेकिन जो क्रिमिनल है जो ऑलरेडी कन्विक्ट हो चुका है उसके पास भी तो ये अधिकार जाएगा। वो फाइल कर सकता है petition supreme court, high court, other courts में कि उसकी पर्सनल डिटेल्स मीडिया में ना जाए, उसकी पर्सनल डिटेल्स इंटरनेट पे ना जाए, ये भी तो हो सकता है। वहीं अप्रैल 2016 में दिल्ली हाई कोर्ट ने एक केस एग्जामिन किया जहां पे दिल्ली के ही एक बैंकर ने कोर्ट में पिटीशन फाइल की थी कि उसके मैरिज से रिलेटेड, मैरिज डिस्प्यूट से रिलेटेड एक इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे अभी भी अवेलेबल है। हालांकि वो मैरिज डिस्प्यूट रिजॉल्व हो चुकी है, लेकिन अब उस इंफॉर्मेशन को इंटरनेट पे यानी पब्लिक डोमेन में रहने का कोई मतलब नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है। तो उसने रिक्वेस्ट की कि ये इंफॉर्मेशन गूगल से और अदर सर्च इंजन से उसे रिमूव करा दी जाए, जहां हाई कोर्ट ने तुरंत आदेश दिया और ये कहा कि सिचुएशन को तुरंत इन्वेस्टिगेट की जाए। तो अगर Right To Be Forgotten को इम्प्लीमेंट करना है आर्टिकल 19 पार्ट 2 में, तो प्राइवेसी के तहत रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन का ग्राउंड दिखाना होगा, क्योंकि हमारे मूल अधिकारों के बीच बैलेंस बना रहना बहुत ज़रूरी है। जो गोल्डन ट्रिनिटी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की, आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21, जिसमें आर्टिकल 14 ये अधिकार देता है हमें right to equality and equal protection of laws. Article 19 right to freedom of free speech and expression, जिसमें राइट टू इंफॉर्मेशन का भी अधिकार है, और आर्टिकल 21 जो कि right to life, liberty and right to privacy का अधिकार देता है। अगर Right To Be Forgotten को हमें इंप्लीमेंट करना है तो इन सारे आर्टिकल्स में हमें बैलेंस और संतुलन बनाना होगा। तो इस मामले में हम आपकी भी राय जानना चाहते हैं कि आपकी कोई अगर personal information दूसरों को इंस्पायर करती हो या फिर कोई व्यक्ति आपकी personal information, personal detail अपने किसी फ़ायदे के लिए यूज़ कर रहा हो, तो उस पर आप क्या कदम उठाएंगे? तो कमेंट सेक्शन में अपने विचार व्यक्त कीजिए और हमें बताइए कि आप इस लॉ से सहमत हैं या नहीं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा कि Right To Be Forgotten, भूल जाने का अधिकार क्या है। तो please do like, share, subscribe, comment. Thank you so much, thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।